दोस्तों 12 नवंबर रविवार यानी कि दिवाली वाले दिन salman khan और कैटरीना कैफ की most awaited film Tiger 3 सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। फिल्म को दर्शकों का अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। फिल्म में शाहरुख खान ने अपने पठान लुक से कैमियो दिया है, जिसको लोगों के द्वारा खूब पसंद किया गया। फिल्म में एक बार फिर दर्शकों का टाइगर और जोया की केमिस्ट्री ने दिल जीत लिया। इसके अलावा फिल्म के फाइट सीन भी दर्शकों को खूब पसंद आ रहे हैं। Tiger 3 Movie में salman khan, कैटरीना कैफ और इमरान हाशमी की परफॉर्मेंस ने फैंस का दिल जीत लिया। कैटरीना कैफ के टोवल फाइट को तो वहीं इमरान हाशमी को विलन की भूमिका में लोग देखकर खूब पसंद कर रहे हैं और salman khan के एक्शन सीक्वेंस को देख लोग फिदा हो गए। बता दें कि मनीष शर्मा के डायरेक्शन में बनी Tiger 3 एक स्पाई थ्रिलर फिल्म है। इससे पहले इस फिल्म के दो पार्ट टाइगर और टाइगर जिंदा है आए थे। पहले दोनों पार्ट्स में कैटरीना कैफ ही salman khan के साथ नजर आई थी। इस बार भी कैटरीना कैफ ही salman khan के साथ जोया के किरदार में अपनी एक्टिंग के झंडे गाड़ रही है। Tiger 3 में इमरान हाशमी ने विलन का रोल किया है, जो कि फैंस को काफी पसंद आ रहा है। वीकडेज में Tiger 3 Movie का कलेक्शन काफी कम होता जा रहा है, लेकिन उम्मीद है कि वीकेंड में फिर से फिल्म की कमाई में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। अब तक की मिली हुई रिपोर्ट के मुताबिक कैटरीना कैफ, salman khan और इमरान हाशमी की मूवी Tiger 3 ने 6 दिनों के अंदर 200 करोड़ के क्लब में एंट्री मार ली है। Tiger 3 Movie को मनीष शर्मा द्वारा डायरेक्ट किया गया है और इस मूवी का बजट 300 करोड़ रुपए बताया गया है। इस मूवी को अभी तक आईएमडीबी पर 7.7 की रेटिंग मिल चुकी है। इस मूवी को अब सिनेमाघरों में आए 6 दिन कंप्लीट हो चुके हैं। अब बात करते हैं छठे दिन के Box office collection के बारे में। Tiger 3 Movie को हिंदी, तमिल और तेलुगु तीन भाषाओं में रिलीज किया गया था। इस मूवी ने हिंदी भाषा में सबसे ज्यादा कलेक्शन किया, उसके बाद तेलुगु भाषा में, लेकिन तमिल भाषा में इसका कलेक्शन कुछ खास नहीं रहा। हिंदी भाषा में इस मूवी ने अपने पहले दिन यानी ओपनिंग डे पर 43 करोड़ की शानदार कमाई की थी। वहीं अगर आज छठे दिन की बात करें तो इस मूवी ने अपने छठे दिन 13 करोड़ 18 लाख रुपए की कमाई कर ली है। इसी के साथ Tiger 3 Movie का Hindi net Box office collection एक सौ छियानवे करोड़ 18 लाख रुपए, Tamil net Box office collection 63 lakh रुपए, वहीं Telugu net Box office collection 4 crore 28 lakh रुपए हो चुका है। अगर बात करें Tiger 3 Movie के इंडिया नेट कलेक्शन के बारे में तो इस मूवी का इंडिया नेट कलेक्शन 201 करोड़ 9 लाख रुपए हो गया है। इंडिया ग्रोस कलेक्शन 224 करोड़ 80 लाख रुपए, वहीं वर्ल्ड वाइड कलेक्शन दो सौ सत्तानवे करोड़ रुपए हो चुका है। दोस्तों सिनेमा घरों में इस मूवी को रिलीज हुए आज सातवां दिन है। अगर बात करें सातवें दिन के बारे में इस मूवी के कलेक्शन की तो आंध्र प्रदेश में इस मूवी के आज पाँच सौ आठ सौ है, अरुणाचल प्रदेश में 48, असम में दो सौ पैंसठ, बिहार में दो सौ छियासठ, छत्तीसगढ़ में 426, गोवा में 55, गुजरात में इक्कीस सौ तिरानवे, हरियाणा में 313, हिमाचल प्रदेश में 87, झारखंड में 161, कर्नाटका में 634, केरला में 130, मध्य प्रदेश में 896, महाराष्ट्र में 2500 और मेघालय में 8, नागालैंड में 8, ओडिशा में 367, पंजाब में 752, राजस्थान में 647, तमिलनाडु में तीन सौ उनचास।
तेलंगाना में चार सौ चौंतीस, त्रिपुरा में तीन सौ और उत्तर प्रदेश में बारह सौ चौरानवे, उत्तराखंड में दो सौ तीस, वेस्ट बंगाल में सात सौ सत्ताईस, दिल्ली में चौदह सौ इकहत्तर और जम्मू एंड कश्मीर में इकसठ शोज हैं। दोस्तों, इन आंकड़ों को देखते हुए ये मूवी आज के दिन 12 से 15 करोड़ का शानदार कलेक्शन करने में कामयाब रहेगी। दोस्तों, एक था टाइगर मूवी और टाइगर जिंदा है मूवी और वॉर और पठान के बाद यह Y R F spice universe की पांचवी फिल्म है जो भारत की सबसे बड़ी फिल्म आईपी है। वाई आर एफ की स्पाई यूनिवर्स की सभी फिल्में ब्लॉकबस्टर रही हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट में जरूर बताना आपकी फेवरेट मूवी कौन सी रही इस साल की। मिलते हैं किसी नई वीडियो में।